गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं विजय सिंह आप सभी लोगों का आज की क्लास में स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही ज़्यादा मोस्ट IMPORTANT TOPIC करवाने जा रहा हूं, जिसका नाम ANESTHESIA WORKSTATION है। स्टूडेंट्स, आप बॉयल्स मशीन के बारे में जान चुके हैं और बॉयल्स मशीन ही एनेस्थीसिया मशीन है, ये भी आप जान चुके हैं। आज मैं आप लोगों को एनेस्थीसिया मशीन के जो चारों तरफ का जो वर्क स्टेशन होता है, यानी कि हम उससे किस तरह से काम लेते हैं और उसके बारे में कौन-कौन से पार्ट्स हैं, उसके बारे में टोटल ही जानकारी आज हासिल करेंगे। इसी टॉपिक के बारे में आज हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। और स्टूडेंट्स, मैं आप सभी लोगों को बता दूं कि अगर आज आप लोग ओटी स्टूडेंट्स या कोई भी ऐसा स्टूडेंट्स है जो मेडिकल में इंटरेस्टेड है, अगर आज के टॉपिक को समझ लेता है तो समझ लीजिए कि आज के बाद उसे ओटी या एनेस्थीसिया या पैरामेडिकल का कोई इंटरेस्टेड स्टूडेंट है तो उसे ये समझ लेना चाहिए कि आज उसे फुल नॉलेज हो जाएगी और आज वो लास्ट स्टेज है जिसको सीखने के बाद या जिसको समझने के बाद वो कभी भी मेडिकल फील्ड या पैरामेडिकल के फील्ड में वो कभी भी मार नहीं खाएगा स्टूडेंट्स। और आज का जो टॉपिक है बहुत ही ज़्यादा मोस्ट IMPORTANT TOPIC है। शायद ये किसी के लिए टफ हो या इजी हो, लेकिन मैं ये इस टॉपिक को, आज के टॉपिक को बहुत ही ज़्यादा इजी बना दूंगा आप लोगों के लिए। और आप लोग आज इस टॉपिक को पूरा देखिए और जो भी स्टूडेंट्स आज यहाँ मौजूद हैं वो इस टॉपिक को पूरा देखें और पूरा समझ के जाएं। तो स्टूडेंट्स, मैं स्टार्ट करता हूँ आज के टॉपिक ANESTHESIA WORKSTATION को। तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन की बात करें, इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं। An anesthesia machine is a medical device. जैसे कि आप सभी जानते हैं कि एनेस्थीसिया मशीन जो होती है वो एक मेडिकल डिवाइस है या मेडिकल में यूज होने वाला एक इंस्ट्रूमेंट है। यूज टू जनरेट, ये यूज़ किया जाता है generate and mix a fresh gas flow. ये जनरेट करता है एक मिक्स गैस को आगे भेजने के लिए। और कौन सी ऐसी गैसेस होती हैं जो मेडिकल गैसेस होती हैं और मेडिकल गैसेस क्या होती हैं स्टूडेंट्स, मैं ये वीडियो गैसेस जो आपकी गैसेस हैं और मेडिकल में यूज़ होती हैं वो मैं आपको बता चुका हूँ, उसे देख लीजिएगा, आपको वहाँ से क्लियर हो जाएगा। तो उन्हीं गैसेस को यहाँ पर वो एक तरतीब से पेशेंट तक पहुँचाती है, जिससे उन्हें पेशेंट को कोई प्रॉब्लम या कोई मुश्किल का सामना ना करना पड़े। उसे पेशेंट को तकलीफ़ से आराम के लिए ये गैसेस फ्लो ऑन करती हैं एनेस्थीसिया मशीन के ज़रिए। अब ये medical gases and inhalants anaesthesia agents, इसमें जो है एनेस्थीसिया एजेंट्स होते हैं, जो बेहोश पेशेंट होते हैं उनके उनके सांस में या प्रॉब्लम होती है उसके लिए एजेंट्स डाले होते हैं for the purpose of including and maintaining anaesthesia. और इसी तरह से इन सब चीज़ों को ये एनेस्थीसिया मशीन या वर्क स्टेशन पे जो होते हैं वो इसे कंट्रोल करते हैं। और स्टूडेंट्स, इसको जो है चार पार्ट में डिवाइड किया गया है, suction, oxygen, airway, pharmacy. Student, suction, oxygen, airway और फार्मेसी, और इस ज़रिए इसे जो है डिवाइड किया जाता है। और एक जो मशीन पॉइंट है उसके बारे में आप पढ़ चुके हैं। तो चलिए आज हम अभी जो है सेक्शन की बात करते हैं। एस्पिरेशन is major concern, जो ये सेक्शन होता है वो एक मेजर कंसर्न होता है, मेजर कंसर्न है, एक बहुत ही बड़ा इसका संबंध होता है। Managing secretion secretions successfully, airway management, और इसमें एयरवे लगा होता है जो कि मैं आपको बाद में अभी इस वीडियो के बाद बताता हूँ कि सेक्शन में एयरवे किस तरह से काम करता है। तो ये एक जो है ए, किसी चीज़ को सोखता है या बाहर निकालता है, किसी लिक्विड को कह लीजिए, एक एयरवे की मदद से। नेक्स्ट बात करें तो suction must be in immediate reach, और यहाँ जो है सेक्शन को पहुँचाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। Manually verify function of suction, और इसमें जो है इसे मैनुअली इसे जो है वेरीफाई किया जाता है और इसके फंक्शन को यूज़ किया जाता है, सेक्शन के फंक्शन को यूज़ किया जाता है। अगर मैं इक्विपमेंट रिव्यू की बात करूं तो locate and verify function functionality of vacuum source, इसमें वैक्यूम सोर्स लगा होता है। इंस्पेक्ट ट्यूबिंग और ट्यूबिंग ऐड होती है। अटैच अप्रोप्रिएट सेक्शन डिवाइस, और इसमें जो है सेक्शन डिवाइस अटैच होता है। Verify function of suction apparatus, और इसमें जो है सेक्शन अपरेटस अटैच होता है। स्टूडेंट्स, मैं वीडियो के लास्ट में आपको सेक्शन की एक पिक्चर डायग्राम दिखाऊंगा, उसमें आप समझेंगे कि पाइप्स किस तरह से उसमें यूज़ होती हैं और ये जो सेक्शन ट्यूबिंग की बात कर रहा है वो कैसे यूज़ होती हैं और वैक्यूम किस तरह का होता है। स्टूडेंट्स, एक सिंपल सी लैंग्वेज में बता दूं कि ये सेक्शन जो होता है, कोई भी पानी का गड्ढा हो, उस गड्ढे में से पानी को निकालना हो तो आप जिस टेक्निक की यूज़ करेंगे बस वही चीज़ यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है। उसी तरह से आप जो है सेक्शन को देखेंगे। तो मैं आने वाले टाइम में वीडियो के अंत में आपको सेक्शन की डायग्राम दिखाऊंगा कि सेक्शन किस तरह का होता है।
नॉर्मली दो बॉक्सेस होते हैं, खाली बॉक्सेस होते हैं, जिसमें लिक्विड एक ट्यूबिंग के ज़रिए खींचा जाता है, यानी कि वैक्यूम जो होता है, वैक्यूम अटैच होता है, उसके ज़रिए खींचा जाता है। और एक जो बॉक्सेस सेक्शन में अटैच होते हैं वो जो है लिक्विड को खींचने के बाद उस बॉक्स में डाल देता है। इसी तरह जो है सेक्शन वर्क करता है। और स्टूडेंट्स, अब अगर मैं बात करूं सेक्शन के बाद, तो सेक्शन का आपने जो है इक्विपमेंट रिव्यू पढ़ लिया, सेक्शन के बारे में जान लिया और इसके यूजेस के बारे में जाना कि सेक्शन को किस तरह से यूज़ किया जाता है। और मैं स्टूडेंट्स एक और बात बता दूं, ANESTHESIA WORKSTATION में आप कई छोटे-छोटे इंस्ट्रूमेंट जो पहले पढ़ चुके हैं उनके बारे में भी जान लेंगे। यानी कि टोटल ही आज आप लोगों का ओटी का जितना सिलेबस है वो सब इस ANESTHESIA WORKSTATION में आप जानेंगे। तो स्टूडेंट्स, गैसेस के बारे में मैं पहले बता चुका हूँ, वहाँ से आप देखिएगा, गैसेस आपको कंप्लीट हो जाएंगी। अब जो है सेक्शन मैं आपको बता चुका हूँ, इक्विपमेंट रिव्यू आपको दे चुका हूँ और डायग्राम मैं बाद में दिखा दूंगा। अब हम चलते हैं ऑक्सीजन की तरफ। Oxygen, immediate oxygen availability critical, और ये इमीडिएट ऑक्सीजन को योग्य बनाता है, किसी के क्रिटिकल केस में उसे योग्य बनाता है। नेक्स्ट मैं अगर बात करूं identify and check oxygen supply, और ये जो ANESTHESIA WORKSTATION में होते हैं वो चेक करते हैं ऑक्सीजन की सप्लाई को, वेरीफाई बैकअप ऑक्सीजन, उनके बैकअप को चेक करते हैं, और सफिशेंटली ट्यूबिंग लेंथ, और उसकी लेंथ को चेक करना होता है कि ऑक्सीजन की जो ट्यूबिंग है उसकी लेंथ पेशेंट के जगह से कितनी दूरी पर है, वो सब चेक करना पड़ता है। इक्विप-, इक्विपमेंट रिव्यू की अगर मैं बात करूं तो इक्विपमेंट रिव्यू अगर हम लेते हैं तो ये हम कह सकते हैं कि assess adequacy of oxygen source, और ये जो है ऑक्सीजन के एक स्रोत होता है। जैसे कि स्टूडेंट्स मैंने आपसे बात की थी कि, आ, गैसेस के टाइम में कि आपको जो गैसेस वहाँ पे मेडिकल, अ, हॉस्पिटल्स में देखने को मिलती हैं तो उनके सिलेंडर्स जो होते हैं, अ, गैसेस तो होती हैं, उनके जो सिलेंडर होते हैं वो अलग-अलग कलर में, अ, डिवाइड होते हैं। किसी का अलग कलर होता है, किसी का अलग कलर होता है। तो इसका मेन रीज़न यही होता है कि ये ऑक्सीजन जो सिलेंडर होता है वो अलग कलर, एक कोड होता है, उस कोड के ज़रिए हम पहचान सकते हैं कि ऑक्सीजन इस कलर में है और इस तरह की गैसेस इस कलर में होती हैं। तो स्टूडेंट्स यही ऑक्सीजन जो होता है वो आप लोगों को नॉर्मली पता ही होगा कि हम लोगों के लिए ऑक्सीजन ज़रूरी होती है, लेकिन किसी क्रिटिकल केस में अगर पेशेंट को ऑक्सीजन की ज़रूरत महसूस हो तो यहाँ पर हम इसे यहाँ पर योग्य बनाते हैं कि ऑक्सीजन पेशेंट तक पहुँचाया जाए। और नेक्स्ट बात करूँ identify and check oxygen supply, और ऑक्सीजन सप्लाई को चेक करना पड़ता है, वेरीफाई बैकअप, बैकअप देखना पड़ता है और ट्यूबिंग लेंथ जो है चेक करते रहना चाहिए। और इक्विपमेंट रिव्यू की हम बात कर रहे थे तो assess adequacy of oxygen sources, ये स्रोत होता है ऑक्सीजन का। नेक्स्ट अगर इक्विपमेंट रिव्यू की बात करूँ तो वो है identify and verify and backup oxygen ensure source. तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर मैं बात करूँ तो ये है आइडेंटिफाई वेरीफाई, यहाँ पर वेरीफाई करता है बैकअप को, ऑक्सीजन सोर्सेज को इंश्योर। और नेक्स्ट अगर पॉइंट की बात करूँ तो ensure adequate length of oxygen tubing, तो इसकी जो लेंथ होती है वो चेक करते रहना चाहिए कि उसकी जो लेंथ है ट्यूबिंग की वो पेशेंट तक जा रही है कि नहीं, तो ये सब चीज़ें चेक करना पड़ता है। अगर आगे मैं बात करूँ तो एयरवे, एयरवे जैसे कि मैं आपको अभी डायग्राम में बताऊंगा, एक लंबी पाइप होती है जो कि माउथ के ज़रिए आप यूज़ करते हैं, वो एयरवे होता है, यानी कि ओरल कैविटी के ज़रिए एयरवे को यूज़ किया जाता है। तो आइए पढ़ते हैं। Endoscopy, laryngoscopy, oral airway, endoscopy, laryngoscopy etcetera, oral airway and nasal airway, ये सब जो होती हैं ओरल माउथ के ज़रिए एयरवे यूज़ की जाती हैं, या नेज़ल एयरवे या आपके नोज़ नेज़ल कैविटी के ज़रिए भी ये एयरवे यूज़ होती हैं। तो स्टू-, स्टूडेंट्स एयरवे के बारे में आप जान चुके हैं। ये एयरवे के बाद अगर हम बात करें लेरेंजोस्कोपी की, तो laryngoscopy, a laryngoscope blade one size smaller and one size larger should be available. ये जो लेरेंजोस्कोप होता है ये आपको एक साइज़ बड़ा और छोटा इस तरह के अलग-अलग साइज़ में मिलते हैं। और ये जो ब्लेड शेप होता है मैं आपको ज़रूर दिखाना चाहूँगा, लास्ट में आपको ज़रूर दिखाऊंगा लेरेंजोस्कोपी। और इसमें जो है ये एक पाइप की तरह होता है, माउथ या आप यूज़ देख सकते हैं कि माउथ में एयरवे क्यों यूज़ किया जाता है। जब आप जो स्टूडेंट्स अभी एनेस्थीसिया या आईसीयू या ओटी में काम किए हैं उन्हें ज़रूर पता होगा लेरेंजोस्कोपी के बारे में। अगर आप न्यू हैं तो आप लोगों को मैं ये बता दूंगा लेरेंजोस्कोपी। और स्टूडेंट्स इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो कफ्ड ईटी, यानी कि अगर इसके बाद हम बात करें तो कफ्ड ईटी ट्यूब्स होती हैं और ये एक स्मॉलर साइज़ में हो सकती हैं। और students estimating endotracheal tube size, और इसमें जो है एस्टिमेटिंग इंडोट्रैकियल ट्यूब साइज़ होती है, ये अलग-अलग ट्यूब की साइज़ होती है जो कि आप देखेंगे, जैसे कि cuffed ET tube size one half size smaller, और जैसे कि ये हो सकती हैं कि आपकी जो इंडो इंडोट्रैकियल ट्यूब होती है वो जो ट्यूब की साइज़ होती है वो अलग-अलग हो सकती है। जैसे कि अभी आपने देखा cuffed ET tube size smaller, ये स्मॉलर साइज़ की भी हो सकती है। ET tubes one size smaller and larger should be available. और ये मतलब कहने का मतलब है कि जो इंडोट्रैकियल ट्यूब्स होती हैं वो लार्जर और स्मॉलर साइज में अवेलेबल होती हैं, मौजूद होती हैं। अब लेरेंजल मास्क एयरवे, अगर हम मास्क की बात करें तो ये ट्राई, ट्राई शेप का होता है मास्क जो होता है, और appropriate size laryngeal mask airway selected based on. और ये जो है अगर मैं मास्क की बात करूँ तो ये बेस यानी कि डिवाइड हो सकता है पेशेंट की एज के मुताबिक, पेशेंट के वेट के मुताबिक ये जो होता है मास्क ये अवेलेबल होता है। और इसके अलावा be aware of the location of the difficult airway cart in your operating room suite. और इसके अलावा ये ऑपरेटिंग रूम जो आप ऑपरेशन थिएटर में जब देखेंगे तो ऑपरेटिंग रूम सूट के साथ अवेलेबल होता है। और इसके अलावा ये एज वेट के अकॉर्डिंग भी आपको देखने को मिलेगा। पेशेंट के एज और वेट के अकॉर्डिंग ये एयरवे मास्क जो होता है वो यूज़ किया जाता है। अब स्टूडेंट्स अगर मैं एयरवे रिव्यू की बात करूँ तो रिव्यू के टाइम आप बता सकते हैं, जैसे देख सकते हैं, locate and verify functional of the following equipment. इसमें जो है वेरीफाई फंक्शंस होते हैं, जैसे कि हम नीचे लिखे हुए इक्विपमेंट्स में देखेंगे। और एनेस्थीसिया मशीन होता है, पेशेंट मॉनिटरिंग इक्विपमेंट होता है, वेनस एक्सेस सप्लाईज होते हैं और पेशेंट मॉनिटरिंग इक्विपमेंट होता है। तो ये सब जो होते हैं इक्विपमेंट उनके बारे में तो पहले आप धीरे-धीरे आराम से इसे नोट करते रहिए। Anaesthesia machine, patient monitoring equipment, इसके बाद अगर मैं बात करूं तो और भी हैं, जैसे कि venous access supplies, patient wearing device, difficult airway supplies. तो ये सब जो हैं ये एयरवे रिव्यू होते हैं। इन्हें आप देखते, देख सकते हैं ओटी में या एनेस्थीसिया में। और इसके अलावा अब मैं फार्मेसी की ओर चलता हूँ। मेडिकेशन एंड सप्लाईज, फार्मेसी यानी कि मेडिकेशन एंड सप्लाईज की अगर बात करें, drugs for induction of anaesthesia, तो drugs for induction of anaesthesia students, जैसे कि अगर आप लोग मेरे चैनल पे जुड़े हुए हैं तो आप लोगों को ज़रूर पता होगा कि मैं टेस्ट लेता हूँ संडे को, तो वो संडे के टेस्ट में मैंने ये क्वेश्चंस पहले डाले थे और उनका जवाब भी मैं दे चुका हूँ। तो स्टूडेंट्स आप लोग अगर वो वीडियो नहीं देखे हैं तो देखिएगा, तो आपको ये फार्मेसी ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी। Drugs for induction of anaesthesia, तो उसमें जो है इनहेलेंस के बारे में मैंने बताया हुआ है, तो वहाँ से आप ज़रूर देख के उसे नोट करें। Drug for induction of anaesthesia, उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं एट्रोपिन, एट्रोपिन होता है। उसके बाद मैं बात करूं तो न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकिंग एजेंट्स होते हैं, एंटीबायोटिक्स होते हैं, सिरिंज एंड नीडल्स होती हैं। तो ये सब जो होता है फार्मेसी मेडिकेशन एंड सप्लाईज वहीं अवेलेबल होते हैं। उसके बाद अगर मैं मशीन की बात करूं तो वेरीफाई मशीन फंक्शंस, उसमें जो है वेरीफाई मशीन्स फंक्शंस होते हैं। और अगर मैं फंक्शंस की अलग बात करूं तो उसमें जो है ऑक्सीजन डिलीवरी होती है और ऐसी जो चीज़ें होती हैं ऑक्सीजन डिलीवरी, तो ये सब जो होते हैं ये आप लोग, आप लोग देखेंगे और वहाँ ANESTHESIA WORKSTATION के टाइम में आप लोगों को देखने के लिए ये सब चीज़ें मिलेंगी। स्टूडेंट्स, अब मैं आप लोगों को ये चीज़ जो है, आपको जो ये चीज़ थी फार्मेसी के बारे में वो दोबारा बताना ज़रूरी समझता हूँ कि आप लोग फार्मेसी के बारे में अगर समझना चाहते हैं तो आपको मैंने इनहेलेंस के बारे में पहले बताया था, वहाँ से आप ज़रूर देखें। जैसे कि इनहेलेंस आपके जो एजेंट्स होते हैं, एनेस्थेटिक एजेंट, उसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। और स्टूडेंट्स, जैसे कि आपको अगर आपके साथ में अगर बात करूं तो अगर एग्जांपल के तौर पे अगर बात करूं तो आईवी एनेस्थेटिक एजेंट्स की अगर मैं बात करूं तो वो है प्रोपोफोल। तो प्रोपोफोल जो एनेस्थेटिक एजेंट है, वैसे अगर आप एक्सप्लेन में इसे जानना चाहते हैं या ऐसे क्वेश्चंस देखना चाहते हैं तो मैं ये पहले आपका टेस्ट ले चुका हूं, उसमें मैंने बताया था। और चलिए अगर आप लोग चलिए एक क्वेश्चन का जवाब दीजिए मुझे कि example of general anaesthesia inhalant. ये देखिए जो फार्मेसी आप पढ़ रहे हैं वो सब क्वेश्चंस जो है यहीं इंक्लूड होते हैं। तो जल्दी ही आप सभी टाइप करिए example of general anaesthesia inhalant. आपका ये टॉपिक कंप्लीट है, सिर्फ ओनली मैं नॉलेज के लिए पूछ रहा हूँ। जैसे कि example of IV anaesthetic agent propofol होता है, उसी तरह से example of general anaesthesia inhalant के बारे में थोड़ा सा आप बताइए। आप सभी लोग इसे टाइप करें ताकि मुझे पता, पता चले कि आप लोग मेरी क्लासेस अटेंड कर रहे हैं और ध्यान से पढ़ रहे हैं। स्टूडेंट्स, इसके बारे में मैं आपसे बाद में बात करता हूँ, थोड़ी सी चीज़ें बची हैं उसके बारे में मैं आपको बता दूँ। मशीन्स के बारे में अगर बात करें, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ वेरीफाई मशीन और फंक्शंस, ऑक्सीजन डिलीवरी। इसके बाद अगर मैं बात करूँ तो ऑक्सीजन डिलीवरी के बाद पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन, ये आपका टॉपिक था। ये फंक्शंस हैं जो कि ऑक्सीजन डिलीवरी यानी कि ऑक्सीजन को डिलीवर करता है। और उसके बाद अगर मैं बात करूं तो पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन यानी कि उसका प्रेशर जो है वेंटिलेशन पे पॉजिटिव रखता है, यानी कि सेफ रखता है। और ये तो आप लोग ANESTHESIA WORKSTATION के बारे में जान चुके हैं। अगर आप लोगों को बॉयल्स मशीन के बारे में जानना है तो मैं ये भी वीडियो पहले अपलोड कर चुका हूँ, आप लोग देख चुके होंगे। तो अगर बॉयल्स मशीन देखना चाहते हैं तो उसे देखिए, तो ये वीडियो वर्क स्टेशन आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी। तो स्टूडेंट्स, अभी तक आप लोगों ने example of general anaesthesia inhalant के बारे में अगर नहीं जाना है तो मैं आपको बता देता हूँ। डिसफ्लूरेन, डिसफ्लूरेन जो होता है वो जनरल एनेस्थीसिया इनहेलेंट्स होता है। तो इस तरह के जो एजेंट्स होते हैं वो इस मेडिकेशन एंड सप्लाईज में यूज़ होती हैं। तो स्टूडेंट्स, अब जो है आप लोगों का ये जो टॉपिक था वो कंप्लीट हुआ और इसी के साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको इस वीडियो से डेफिनेटली बेनिफिट मिला होगा। और अब जो है मैं आपको खुशी से ये चीज़ बताना चाहूँगा कि आपका जो कुछ इस टॉपिक में डायग्राम के बारे में मैंने बात की थी तो वो डायग्राम आप देख लीजिए, उसके बाद मैं कुछ बातें करूँगा आपसे। और ये डायग्राम सबसे पहले आप देख सकते हैं, सेक्शन, सेक्शन की जो डायग्राम है वो आपके सामने ये सेक्शन होता है। देखिए इसमें बॉक्स है और ऊपर जो है ट्यूब है, वो ऊपर आप देख सकते हैं ट्यूब है, और इसी से जो है ट्यूब सेट, सेट करके किसी भी लिक्विड पदार्थ को या लिक्विड को खींचा जाता है और इस जो नीचे बॉक्स आपको दिखाई दे रहा होगा उसमें उस लिक्विड को रखा जाता है और बाद में उसे साफ़ किया जाता है। तो स्टूडेंट, इसके बाद अभी तक हम लोग जिस वर्क स्टेशन की बात कर रहे थे उसकी डायग्राम देख लीजिए, वही एनेस्थीसिया मशीन या बॉयल्स मशीन, इसी के बारे में, इसी के आसपास जो काम करने की स्थिति होती है, किस तरह से इसमें काम किया जाता है, उसके बारे में आज हमने जाना। यानी कि आज का टॉपिक ANESTHESIA WORKSTATION इसी पे आधारित था और बॉयल्स मशीन यानी कि एनेस्थीसिया मशीन इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। तो स्टूडेंट्स, अब मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि आज ओटी फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का ये कॉमन टॉपिक था, तो ये जो है आपका टॉपिक कंप्लीट हुआ और साथ में ओटी और फर्स्ट और सेकंड ईयर का सिलेबस भी आज कंप्लीट हुआ। टोटल ही सिलेबस आपका कंप्लीट हो चुका है अकॉर्डिंग टू सिलेबस। आपका जो सिलेबस था वो टोटल कंप्लीट हो चुका है। आप लोग आज से आपका सिलेबस कंप्लीट है, आप अपने नोट्स को कंप्लीट करें और अच्छी तैयारी करें ताकि आप लोग अच्छे तरीके से एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकें। स्टूडेंट्स, मैं आज आप लोगों को जो है खुशी से ये कह सकता हूँ कि आज आप लोगों का सिलेबस कंप्लीट हुआ। ANESTHESIA WORKSTATION लास्ट टॉपिक था, इसके बाद आपका कोई टॉपिक बचता नहीं है और आज आपका फाइनली सिलेबस कंप्लीट है। अब क्वेश्चंस मैं आपको बताता रहूँगा, आप लोग मेरे चैनल से जुड़े रहें और आप सभी जितने भी स्टूडेंट्स अभी तक मेरे चैनल को देख रहे हैं और जो कुछ स्टूडेंट्स अगर नए हैं तो मेरे इस चैनल को नीचे रेड कलर की जो एक सब्सक्राइब का बटन दिखाई देता होगा उस पर क्लिक करें और साथ में अगर नोटिफिकेशन बेल आएगा उसे ऑन कर लें, ताकि मेरे द्वारा इसी तरह से मैं वीडियोस, स्टडी बेस्ड वीडियो आपको आपके लिए लाता हूँ, आप लोग तक पहुँचे और आप लोग मेरी वीडियोस देखें और आप लोग मेरी वीडियो से फ़ायदा ले सके, बेनिफिट ले सकें। तो आज ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियन का जो ऑनलाइन स्टडी था आ, मेरे ज़रिए आप लोग मेरे साथ पढ़ रहे थे। आज मैं बता दूँ ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियन का सिलेबस कंप्लीट हुआ। तो स्टूडेंट्स थैंक यू, लेकिन मैं वीडियोस अपलोड करता रहूँगा। आप लोग इसी तरह से टाइमिंग अकॉर्डिंग मेरे साथ जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और मेरे चैनल पे अब जो है टेस्ट चलेंगे, आप लोग टेस्ट अटेंड करें ताकि आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिल सके और एग्ज़ाम की प्रिपरेशन आप लोग अच्छे तरीके से कर सकें। तो स्टूडेंट्स अब मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, टॉपिक कंप्लीट है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, take care, bye bye students.